पंचाय चुनाव को लेकर आए सुप्रीम कोर्ट के फैसले का डिप्टी सीम सचिन पालेट ने स्वागत किया है पालेट ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के इस आदेश से लोक तंद्र मजबूत हुआ उन्होंने कहा कि राजिस सरकार समय पर चुनाव करवाना चाहती है जो लोग ये चाहते थे कि चुनाव स्थगित हो जाएंगे उनकी बातों पर अब विराम लग गया है पालेट ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट लेए उन नौटिफिकेशन्स को वैद ठहराया जो पंचायतों को लेकर राज्य सरकार ने जारी किये थे इसके साथ ही राज्य निर्वाचन आयोग को अप्रेल तक 6 बचे चुनाव करवाने के निर्देश दिये हैं पालेट ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश में यही स्पस्थता 8 जनवरी को भी दी गई थी जब हाई कोट के स्थे को खारिस किया गया था उन्होंने कहा कि हमें खुशी है कि अब जिला परिशद और पंचायत समीतियों के चुनाव भी जल्द हो जाएंगे पालेट ने कहा कि राजिस सरकार चुनाव करवाना चाहती है और निरवाचन आयोग को पूरा सेस्थ रहार है उल्हेकनी है कि बंचायत चुनाव से वंचित रह रही सभी बनकायतों में चुनाव करवानी के मामले को लेकर सुप्रीम कोड ने शुक्रवार को राजी सरकार को बड़ी राहत प्रदान की है सुप्रीम कोट ने सरकार के नॉटिफिकेशन के मताबिक ही चुनाव करने के आदेश दिये हैं अब राजी चुनाव आयोग को अप्रेल के दूसरे हफ्ते मेही शेस बची पंचायतों में चुनाव करवाने होंगे इस मामले में एएएजी मनेश सिंगवी ने सरकार के और सी सुप्रीम कोट में अरजी दाखिल करते हुए चुनाव से वंचित रह रही सबी बंचायतों में सरकार के नोटिफिकेशन के अनुसार चुनाव कराने की मांगी थी राजी चुनाव आयोग ने अपने काम करने के लिए तीन महिने का समय मांगा है SPN 9 Newsroom से शुतिक रिपोर्ट